Bsc 2nd year के 4th semester mathematics के एक और लेक्चर में आप सभी का स्वागत करता हूं। मैं हूं आपका भैया ऋषभ सिंह और आप सभी देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Rishi S classes। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो हमारा पेपर है Differential Equations and Mechanics, उसका जो यूनिट फर्स्ट है जिसमें हम second order linear differential equation with variable coefficient के लेक्चर्स को ऑलरेडी प्रोवाइड कर चुके हैं, उसके ही पहले इंपॉर्टेंट एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चंस को हम लेकर आ चुके हैं। यानी कि इस वीडियो में हम इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस पर बात करेंगे जो कि हमारा यूनिट फर्स्ट से होगा। ठीक है, चलिए अब हम शुरुआत करते हैं कि करके सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखते हैं। अगर आपके एग्जाम ऑब्जेक्टिव टाइप के पैटर्न पर होते हैं तो आप लोग केमिस्ट्री के भी लेक्चर्स को देख सकते हैं। पूरे प्लेलिस्ट का लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। वहां पर मैं आप सभी को केमिस्ट्री के हर एक unit wise important objective type के क्वेश्चंस भी प्रोवाइड कर ही रहा हूं। ठीक है, चलिए यहाँ पर हम बात करते हैं अपने सबसे पहले क्वेश्चन पर। पहला क्वेश्चन हमारे पास कहता है कि if y is equal to x is a part of complementary function of the equation, या फिर कह सकता हूं of the given differential equation d two y by d x square plus p into d y by d x plus q into y is equal to r if. क्या बात बोली जा रही है, ध्यान से सुनिएगा। और अगर आप लोग हमारे पहले लेक्चर को देखे होंगे, bsc 4th semester mathematics का जो पहला लेक्चर है, अगर उसे आप लोग देखे होंगे तो आप लोगों को कम से कम दो से तीन क्वेश्चंस ऐसे हैं जो आप सभी के एग्जाम में गारंटी के साथ आने वाले हैं, क्योंकि वहां पर मैं एक टेबल बनवाया था और उस टेबल के अंतर्गत मैं बताया था कि अगर हमारे पास डिफरेंशियल इक्वेशन दिया गया है तो उसका हम कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन किस प्रकार से सपोज करते हैं, उसके बेस पर मैं आप सभी को ऑलरेडी बताया भी हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर मैं फिलहाल डायरेक्ट बताने वाला हूँ। और चलो यहाँ पर मैं बात कर रहा हूं कि हमारे पास ये एक डिफरेंशियल इक्वेशन दिया गया है जो कि second order linear differential equation है विथ वेरिएबल कोएफिशिएंट्स। तो इसमें हमारे पास जो कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन है वह y is equal to x होगा। अगर कब होगा, जब हमारे पास p plus q into x is equal to zero होता है तब। ठीक है, अब ये बात कैसे पता चलती है, तो ये मैं आप सभी को एक टेबल बनवाया था और उसी टेबल के अंतर्गत मैंने बताया था कि अगर इतना होता है तो हमारे पास complementary function y is equal to x होता है। ठीक है, तो पहले लेक्चर को देख लीजिए और अभी इसी लेक्चर में यह भी क्लियर कर दूंगा कि कैसे यह फाइंड आउट करते हैं। मान लेते हैं आप एग्जाम में भूल जाते हैं कि हम कैसे समझ पाएंगे कि p plus q x is equal to zero he answer होगा, मान लेते हैं हम भूल गए। ठीक है, तो उस सिचुएशन में हम क्या करेंगे, तो अभी एक न्यूमेरिकल की सहायता से मैं बता दूंगा। सिंपली करना है, क्या करना है, अगर y is equal to x इसका कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन है, यानी कि y is equal to x इसको सेटिस्फाई भी करेगा, तो इसे क्या करना है, दो टाइम से डिफरेंशिएट कर देना है, एक टाइम डिफरेंशिएट करना है और वैल्यूज को रख देना है। बस राइट हैंड साइड हमारे पास जीरो के बराबर ही होना चाहिए। तो आप लोग देखेंगे कि हमारे पास p plus q x is equal to zero मिल जाता है।
ठीक है, ये हमारे पास पहला क्वेश्चन हो गया। चलो अब बात करते हैं अपने दूसरे क्वेश्चन पर। तो दूसरा क्वेश्चन हमारे पास कहता है, उम्मीद करता हूं आप सभी को क्लियर दिख रहा होगा। एक बारी मैं लेक्चर में देख लेता हूं कि क्या यह क्लियर दिख रहा है या नहीं दिख रहा है। ठीक है, क्योंकि ये थोड़ा सा कॉम्प्लिक, थोड़ा सा हल्का लिखा गया है, आई थिंक हाँ सही क्लियर दिख रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर हम बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर अगर हम कह रहे हैं कि हमारे पास y is equal to e raise to the power minus x है, is part of complementary function of this given differential equation if, कब हम कह सकते हैं, तो देखो इसको भी मैं आप सभी को कराया था कि अगर y is equal to e raise to the power minus x मिलता है तो इस सिचुएशन में हमारे पास one minus p plus q is equal to zero होता है। यानी कि अगर इसमें से हम p और q को उठाते हैं, इन दोनों को जोड़ते हैं, सॉरी इन q में p को सब्ट्रैक्ट करते हैं और वन को जोड़ते हैं, तो हमारे पास जब वैल्यू जीरो के बराबर हो जाएगा तो y is equal to e raise to the power minus x इसका आंसर होगा। ठीक है, कैसे पता करोगे अगर मान लेते हैं एग्जाम में भूल जाते हो तो? देखो सिंपल सा लॉजिक है, y is equal to e raise to the power minus x का दो बार डिफ्रेंसिएशन कर देना, एक बार एक एक x के रिस्पेक्ट में, दूसरी बार भी x के रिस्पेक्ट में, और उसके बाद वैल्यूज को रख दीजिएगा, राइट हैंड साइड जीरो कर दीजिएगा, आप सभी को देखने को मिलेगा कि यही हमारे पास सोल्यूशन मिल गया। ठीक है, तो आप लोग क्या करिए, स्क्रीनशॉट लीजिए। उसके बाद अब चलो हम एक अच्छे से एग्जाम्पल को लेते हैं जिसमें इस चीज को भी हम डिस्कस करते हैं। अब चलिए एक और क्वेश्चन को हम लेते हैं, और जिन चीजों को मैं अभी बता रहा था कि अगर हमारे पास एक डिफरेंशियल इक्वेशन दिया गया है और उसमें हमारे पास कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन हमारे पास दे दिया गया होता था, ठीक है, उसके बाद हमें प्रूव करना रहता था कि ये इतना इज इक्वल टू जीरो होगा या फिर इतना इज इक्वल टू दिस होगा। ठीक है, तो वो कंडीशन है। अब यहां पर हम क्या बात करने वाले हैं, ध्यान दीजिएगा। यहां पर हमारे पास एक डिफरेंशियल इक्वेशन दिया गया है और इसका हमें कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन पता करना है। ठीक है, तो कैसे पता करेंगे, ध्यान से सुनिएगा। देखो सबसे पहले लॉजिक हम पकड़ते हैं और यहां पर आप सभी को डिफरेंशियल इक्वेशन जो दिया गया है वह दिया गया है x plus two into y double dash, यानी कि y का दो बार x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन हुआ है, minus two x plus five into y dash, यानी कि सिंगल डेरिवेटिव है, plus two y is equal to x plus one into e raise to the power x दिया गया है। देखो यहां पर हमें क्या बात करना है, कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन। ठीक है, हमें I F पर नहीं बात करना बल्कि सी एफ पर बात करना है। ठीक है, सॉरी पी आई पर नहीं बात करना बल्कि सी एफ पर बात करना है। तो जब हम पी आई पर बात करते हैं तो हमें राइट हैंड साइड की जरूरत होती है, लेकिन जब हमें कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन पर बात करना रहता है तो जो हमारे पास राइट हैंड साइड होता है वह जीरो के बराबर हम रखते हैं। ये बात आप लोग सेकेंड सेमेस्टर में पढ़ चुके हैं। ठीक है, तो चलो आगे बढ़ते हैं। तो जब ये हमारे पास राइट हैंड साइड जीरो हो चुका है तो यानी कि हमारे पास क्या, हमारा जो एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन जो हमें चाहिए वो हमारे पास बन रहा है x plus two y double dash minus two x plus five, ये हमारे पास ब्रैकेट में है और ये y single dash plus two y is equal to zero हमारे पास है, ठीक है। अब देखो इसका हमें सोल्यूशन खोजना है। कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन मतलब क्या, इस डिफरेंशियल इक्वेशन का सोल्यूशन जिसका राइट हैंड साइड जीरो है, ठीक है। तो देखो कैसे हम पता करते हैं, अगर कोई भी सोल्यूशन है किसी भी डिफरेंशियल इक्वेशन का, लेट अस सपोज हम कह रहे हैं कि y is equal to a या फिर a लिखें, चाहे कुछ भी हम लिख देते हैं, y is equal to हम चलो सपोज कर लेते हैं कि हमारे पास z है, ठीक है। तो y is equal to z हमारे इस दिए गए डिफरेंशियल इक्वेशन का सोल्यूशन कब होता है, जब यह हमारा सोल्यूशन इस डिफरेंशियल इक्वेशन को सेटिस्फाई करे। आपके पास दो प्रोसेस है, आप इससे पहुंचिए सोल्यूशन तक, या तो सोल्यूशन को उठाइए और इसमें सब्सटीट्यूट कर दीजिए और आप लोगों को पता चल जाएगा कि ये हमारे पास सेटिस्फाई कर रहा है या नहीं, ठीक है। तो जब ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस होते हैं तो यही रिकमेंड किया जाता है कि आप ऑप्शन से इन क्वेश्चंस को करने का ट्राई करें। कहने का क्या मतलब है कि आप लोग क्या करिए, y is equal to e raise to the power two x रख दीजिए और उसके बाद सॉल्व करिए क्या ये इसको सेटिस्फाई करता है या नहीं है। तो y is equal to मिल चुका है, y डैश हमें निकालना है, यानी कि एक बार x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन होगा तो हमारे पास मिलेगा two into e raise to the power two x हो जाएगा। और y अगर डबल डैश हमें निकालना है तो हमारे पास हो जाएगा four into e raise to the power two x हो जाएगा, ठीक है। और इन्हीं वैल्यूज को हम क्या करेंगे, अपने इस इक्वेशन में सब्सटीट्यूट कर देंगे। तो जब हम सब्सटीट्यूट करेंगे तो यहाँ पर हमारे पास क्या मिलेगा, x plus two and y double dash यानी कि हो जाएगा four into e raise to the power two x हो जाएगा एंड माइनस यहाँ पर हमारे पास मिलेगा two x plus five and y dash का वैल्यू हमारे पास क्या है, हमारे पास है two into e raise to the power two x and plus हमारे पास टू हो जाएगा और y का वैल्यू हमारे पास क्या है, e raise to the power two x is equal to क्या हो जाएगा, जीरो। अब अगर हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड बराबर हो जाते हैं तो हम कहेंगे कि हमारे पास y is equal to e raise to the power two x इस डिफरेंशियल इक्वेशन का सोल्यूशन है और इस डिफरेंशियल इक्वेशन का कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन है, ठीक है। चलो देखते हैं कि क्या जीरो मिलता है, राइट हैंड साइड और लेफ्ट हैंड साइड बराबर होते हैं या नहीं होते। तो यहाँ पर अगर मल्टीप्लाई करता हूँ तो four x e raise to the power two x हो जाएगा एंड यहाँ पर मल्टीप्लाई करूँगा तो हमारे पास हो जाएगा eight e raise to the power two x हो जाएगा। यहाँ पर अगर मल्टीप्लाई करता हूँ तो माइनस हो जाएगा, टू से टू मल्टीप्लाई होगा फोर हो जाएगा, x भी मिलेगा और e raise to the power two x भी मिलेगा। माइनस हो जाएगा, माइनस और पाँच दूना दस हो जाएगा और e raise to the power two x हो जाएगा। एंड यहाँ पर अगर बात करते हैं तो two e raise to the power two x is equal to zero मिल गया। या फिर आप चाहें तो इज इक्वल टू जीरो ना लिखते हुए बाद में लाइए इसको जीरो के बराबर, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं।
देखते हैं कि क्या कुछ कैंसिल आउट हो रहा है या नहीं। यहाँ पर अगर ध्यान से देखा जाए तो ये हमारे पास पोर्शन कैंसिल आउट हो रहा है और यहाँ पर आठ है और यहाँ पर दो है, ठीक है। तो ये जुड़ जाएंगे तो प्लस दस e raise to the power two x हो रहा है और माइनस दस e raise to the power two x मिल रहा है। तो ये वैल्यूज़ भी हमारे पास क्या हो, कैंसिल आउट हो गए। तो ये हमारे पास ओवरऑल वैल्यू मिल गया जीरो, यानी कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड हमारे पास क्या है, बराबर है। तो जब लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड बराबर होते हैं तो ऐसे ही क्वेश्चंस को हम सोल्यूशन निकालते हैं, ठीक है। आप जो हमने पहले और दूसरे क्वेश्चन को भी लिखा था, यानी कि इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि हमारे पास y is equal to e raise to the power two x जो है, यानी कि पहला ऑप्शन ही करेक्ट हो गया है, ठीक है। कई बार क्या होता है, पहला ऑप्शन करेक्ट नहीं होता तो आपको दूसरे ऑप्शन पर जाना पड़ता, दूसरा ऑप्शन भी करेक्ट नहीं होता तो तीसरे ऑप्शन पर जाना पड़ता, और जब तीनों ही ऑप्शन ना सही हो तो चौथा ऑप्शन सही होगा, ठीक है, क्योंकि एन ओ टी लिखा गया है। कई बार क्या होता है, जैसे अब हम अपने पहले और दूसरे क्वेश्चन को जो डिस्कस किए थे उसमें आप क्या करेंगे, simply y is equal to x हमने पहले वाले क्वेश्चन को लिया था तो उसका दो बार डिफरेंशिएशन कर दीजिए, दिए हुए डिफरेंशियल इक्वेशन में सब्सटीट्यूट कर दीजिए, आप लोगों को देखने को मिल जाएगा कि p plus q into x is equal to zero ही मिल रहा है, ठीक है। आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलिए चौथे क्वेश्चन पर बात करते हैं। तो चलिए एक और क्वेश्चन पर हम बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर हम लेकर आ चुके हैं। यहाँ पर हम क्वेश्चन में थोड़ा सा बदलाव किए हैं क्योंकि ऐसे भी क्वेश्चन आप सभी के एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। तो देखो क्या बात बोली जा रही है, इन द इक्वेशन हमारे पास एक डिफरेंशियल इक्वेशन दिया गया है जो कि कुछ इस प्रकार से है, second order linear differential equation है विथ वेरिएबल कोएफिशिएंट। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि y डबल डैश यानी कि double derivative of second derivative of y with respect to x है and plus p into single derivative of y with respect to x है plus q into y is equal to r दिया गया है। तो इफ वी ऑब्टेन, अगर हम प्राप्त कर रहे हैं कि p और q को उठाए हमने तो p में दो से डिवाइड कर दिए, q में चार से डिवाइड कर दिए और एक को जोड़ दिए, ठीक है। तो इनका वैल्यू जो है वह हमारे पास जीरो के बराबर मिल जाता है। तो उस सिचुएशन में हमें बताना है कि कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन क्या होता है, ठीक है। तो देखो हम आप सभी को बताए हैं कि अगर हमारे पास एक second order linear differential equation with variable coefficient दिया गया है और अगर हमारे पास one plus p by a and plus q by a का whole square is equal to zero मिलता है, तो इस सिचुएशन में जो हमारे पास कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन होता है वह होता है e raise to the power a x. ये बात मैंने आप सभी को बताया है, यानी कि पहला और दूसरे क्वेश्चन से रिलेटेड हमारा पांचवा भी क्वेश्चन है। वही टेबल आपको पांच क्वेश्चन में से दो से तीन क्वेश्चन तो ऐसे ही करा देगा, ठीक है।
देखते हुए आप इन क्वेश्चंस को टिक कर ले जाएंगे, बस आपको प्रैक्टिस होना चाहिए। और वैसे भी इस वीडियो के खत्म होते होते आप सभी को ये बातें पता चल जाएंगी। तो देखो, अगर इसको और इसको कंपेयर किया जाए तो हमारे पास वन प्लस पी बाई ए की जहां पर हमारे पास क्या है, टू है, plus Q by A square यानी कि टू का होल स्क्वायर यानी कि हमारे पास मिल रहा है four is equal to zero हो गया। इस सिचुएशन में जो हमारे पास कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन होगा वह क्या हो जाएगा, हमारे पास हो जाएगा e raise to the power a का वैल्यू हमारे पास टू है तो e raise to the power two x हो जाएगा। ठीक है, यानी कि हमारे पास जो कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन होगा वो हमारे पास C option is the right answer. ठीक है, आप लोग क्या करिए, इसे भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए, उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये बात समझ में आ रही होगी। चलिए एक और क्वेश्चन को हम डिस्कस करते हैं। चलिए एक और क्वेश्चन को हम डिस्कस करते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या बात बोली जा रही है कि y is equal to x square is part of complementary function of the given differential equation if, अगर वह इन चारों में से कोई एक कंडीशन सेटिस्फाई करता है तो। ठीक है, अब देखो आप सभी को इस क्वेश्चन का भी मैंने टेबल बनाया था। ठीक है, पहला ही लेक्चर देखेंगे तो पांच क्वेश्चन आप सभी को हो जाएंगे, शायद छह क्वेश्चन हो जाते हैं। ठीक है, आई थिंक मैंने पांच ही क्वेश्चन कराया था उसमें, लेकिन आप लोग अगर टेबल को देखेंगे तो वहां पर पांच से ज्यादा भी क्वेश्चंस मिल सकते हैं। देखो यहां पर हम बात कर रहे हैं कि हमारे पास एक डिफरेंशियल इक्वेशन दिया गया है जिसका कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन ये पॉइंट है। ठीक है, तो हमें प्रूव करना है कि कौन सा कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है इस दिए गए डिफरेंशियल इक्वेशन का। ठीक है, तो अगर आप टेबल देखेंगे तो आपको सी ऑप्शन ही करेक्ट मिलेगा और सी ऑप्शन गारंटी के साथ करेक्ट है। लेकिन एग्जाम टाइम में हम सपोज कर लेते हैं कि आप भी भूल गए, मैं भी भूल गया, तो क्या किया जाएगा। तो देखो हमें एक तरीका पता चल चुका है कि अगर यह कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन है तो जो हमारे पास दिया गया डिफरेंशियल इक्वेशन है d two y by d x square and हमारे पास हो जाएगा p d y by d x, ठीक है, and plus q y is equal to zero हो गया। ठीक है, क्या करेंगे, चूंकि कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन है तो कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन में हमारे पास क्या होता है, राइट हैंड साइड हमें जीरो लेना पड़ता है, नहीं तो हमें पर्टिकुलर इंटीग्रल निकालना पड़ जाएगा। तो जब हम कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन को ले रहे हैं तो राइट हैंड साइड जब जीरो करेंगे यानी कि हमारे पास जो दिया गया कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन है वह इस डिफरेंशियल इक्वेशन का सोल्यूशन है। तो यानी कि हमारे पास जो y is equal to x square है वह इसका जब सोल्यूशन है, तो जब सोल्यूशन होता है यानी कि यह इसको सेटिस्फाई करेगा। तो y सिंगल डैश अगर मैं निकालता हूं तो हमारे पास मिल जाता है टू एक्स, और अगर y डबल डैश मैं निकालता हूं तो हमारे पास मिल जाता है टू। ठीक है, अब इन तीनों वैल्यूज को हम क्या करेंगे, अपने इस इक्वेशन में रख देते हैं। तो चलिए रखते हैं। तो y डबल डैश का वैल्यू हमारे पास हो गया टू प्लस p और सिंगल डैश का हमारे पास वैल्यू हो जाता है टू पी, और यहाँ पर x है तो यहाँ पर मैंने x भी रख दिया, प्लस q हमारे पास है तो Q तो हमारे पास रहेगा ही, क्योंकि हम q का वैल्यू तो निकाल नहीं सकते और y का वैल्यू हम अगर बात करते हैं तो x स्क्वायर है, तो x square is equal to zero मिल गया। तो यानी कि इस प्रकार हम देख सकते हैं कि हमारे पास C option is the right answer, ठीक है। तो यानी कि इस क्वेश्चन की सहायता से मैं यह बताना चाहता था कि अगर आप टेबल को भूल भी जाते हैं तो भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। आपको जो क्वेश्चन दिया गया है उस क्वेश्चन में सभी चीज़ों को ध्यान से देखिए कैसे निकाला जा सकता है, उसी तरीके से आप निकाल लीजिए। कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन यानी कि राइट हैंड साइड को जीरो कर दीजिए और वही कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन उस डिफरेंशियल इक्वेशन का सोल्यूशन हो जाएगा। बस इस बात का ख्याल रखिएगा कि हमारे पास जो डिफरेंशियल इक्वेशन है वो स्टैंडर्ड फॉर्म में तो है ना, ठीक है। उसके बाद आप सोल्यूशन निकाल सकते हैं। तो आप लोग क्या करिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये आप सभी को कुछ और भी नॉलेज मिल जाएगा। चलिए और भी क्वेश्चंस को हम डिस्कस करते हैं। तो चलिए एक और क्वेश्चन को हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारे सामने है कि if x square d two y by d x square minus two into x into one plus x into d y by d x plus two into one plus x into y is equal to हमारे पास एक्स क्यूब दिया गया है। इस सिचुएशन में इसका कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन क्या होगा इसके बारे में हमें बताना है। कई बार आपको पर्टिकुलर इंटीग्रल भी पूछा जा सकता है, तो particular integral second order linear differential equation नहीं दिया जाता, बल्कि आप लोग जो सेकंड सेमेस्टर में पढ़े होते हैं वहां पर दिया जाता है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर हम बात करते हैं कि इसका हमारे पास कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन क्या होता है। तो आई थिंक मैं इस क्वेश्चन को ऑलरेडी सॉल्व करा चुका हूं जब आप सभी को लेक्चर्स प्रोवाइड कर रहा था, ठीक है। तो आप लोग क्या करिएगा, इसका भी मैं प्रोसेस समझा चुका हूं, ठीक है। नॉर्मल प्रोसेस यानी कि हम डिफरेंशियल इक्वेशन से कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन तक कैसे पहुंचेंगे, इसके बारे में मैं आप सभी को ऑलरेडी लेक्चर्स के माध्यम से प्रोवाइड कर चुका हूं। पूरे प्लेलिस्ट का लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन में मिल ही जाएगा। और मैं यह भी बता चुका हूं कि अगर हमें ऑप्शन से करना है तो कैसे किया जाएगा। आपको एक एक ऑप्शन को उठाना, उसका सिंगल डेरिवेटिव डबल डेरिवेटिव निकालिए, वैल्यूज को रखिए और कोई ना कोई सोल्यूशन मिल जाएगा, ठीक है। तो एक काम करिए, इसे आप लोग होमवर्क के तौर पर ले लीजिए, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और इस लेक्चर को यहीं पर हम फिलहाल समाप्त करते हैं क्योंकि इस लेक्चर को अभी मुझे अपलोड करना है। तो उम्मीद करता हूं आप सभी को यह लेक्चर समझ में आया हो। अब यूनिट फर्स्ट में एक और लेक्चर मैं प्रोवाइड करूंगा जिसमें हम नॉर्मल फॉर्म पर बात करेंगे। तो लेक्चर समझ में आया तो लाइक करिएगा, कमेंट करके बताएगा कि आप सभी को यह लेक्चर समझ में आया है या नहीं। और अगले लेक्चर्स के नोटिफिकेशन पाने होंगे तो सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को जरूर ऑल पर सेट कर लीजिएगा। तो हम सब मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक पढ़ते रहिए, संघर्ष करते रहिए और सफल होते रहिए।